दोस्तों नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल में। ये जो plant आप देख रहे हैं jade plant है और इसके बारे में हम आपको आज यहाँ पर दिखाएंगे फर्टिलाइज़र। वो फर्टिलाइज़र यदि आप देंगे तो आपका जो plant है बहुत ही घना होगा और उसका जो ग्रोथ है बहुत ही अच्छा होगा। तो आप इस वीडियो को देखते चलिए, हम आपको फर्टिलाइज़र यहाँ पर अभी दिखाएंगे। और इसके लिए गमला में आप कितना पानी देंगे, पानी का मैनेजमेंट भी सही तरीके से रहना चाहिए, तो ये जो plant है आपका सही ढंग से चलेगा और इसका ग्रोथ जो है सही होगा। अभी गर्मी का मौसम चल रहा है, इस मौसम में आपको देखना है कि गमले का मिट्टी जो है एक से डेढ़ इंची सूख गया तभी इसके अंदर दोबारा आप पानी दीजिए। जैसे आप अभी इसके गमले के अंदर में पूरा भर करके पानी दे दिए और उसके बाद जो नेक्स्ट जो पानी जो दिया जाएगा, जब एक डेढ़ इंची मिट्टी जब सूखे तभी उसको दीजिए। दोस्तों ये वाला जो देख रहे हैं plant, हम क्रेसुला plant है, तो क्रेसुला इसको हम लेके आए थे, लगभग एक महीना हुआ और इसके अंदर ऐसा भी कुछ अभी फर्टिलाइज़र कुछ पड़ा नहीं है। तो इसमें हम आज हम जो इसमें फर्टिलाइज़र देंगे वही वाला फर्टिलाइज़र क्रेसुला के अंदर भी देंगे, तो इसका उम्मीद है ग्रोथ अच्छा होगा और ये सही तरीके से चलेगा। तो दोस्तों ये फर्टिलाइज़र देखिए और कंपोस्ट जो है, फर्स्ट वाला जो कंपोस्ट है इसको बोलते हैं वर्मी कंपोस्ट। यदि आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है, यदि गोबर सड़ा हुआ है एक डेढ़ साल का पुराना, तो वो भी यहाँ पर काम कर देगा। किंतु वर्मी कंपोस्ट हम लोग देते हैं, बहुत ही अच्छा काम करता है। इसमें आपको कीड़ा मकोड़ा बहुत ही कम पाया जाता है इस वजह से। तो इसको देने से आपका plant के अंदर में होता क्या है, मिट्टी के अंदर नमी बनाया हुए रहता है और उससे न्यूट्रिशन अच्छा ही मिलता है। और कम से कम एक गमला के अंदर में चालीस से पचास ग्राम दीजिए तो आपका अच्छा काम करेगा। तो गमला के ऊपर निर्भर करता है आपका, यदि मान लीजिए आठ इंची गमला है तो उसमें चालीस ग्राम देने से हो जाएगा। और ये वाला दूसरा जो फर्टिलाइज़र आप देख रहे हैं इसको हॉर्न डस्ट बोलते हैं। इसको मवेशी का जो सींग होता है उसको मशीन द्वारा कट करके पेंसिल जैसे छीलते हैं उस तरीके से इसको बनाया जाता है। और ये वाला जो है आपका jade plant या एडेनियम, उसमें बहुत ही अच्छा काम करता है। इसको महीना में एक बार देने रहता है। आपको एक गमला के अंदर में ज़्यादा से ज़्यादा आप दस से पंद्रह ग्राम दीजिए और इसका वज़न बहुत ही हल्का होता है। तो इसको जब देंगे आप तो महीने में एक बार दीजिए। और अभी जो हम आपको दिखा रहे हैं कंपोस्ट फर्टिलाइज़र, तो इसको मात्रा जो है आपको हम तीनों का बोलेंगे, तीन यहाँ पर है टोटल कंपोस्ट फर्टिलाइज़र मिला करके।
तो दोस्तों, इसको जो भी कंपोस्ट फर्टिलाइज़र आप दे रहे हैं अपने plant के अंदर में तो उसको कब देंगे? शाम के समय में देंगे, क्योंकि अभी गर्मी का मौसम चल रहा है, इस वजह से शाम के वक्त देने से बहुत ही अच्छा रहता है। ये वाला जो देख रहे हैं पोटास है, पोटास कोई भी आप दे रहे हैं अपने plant के अंदर में तो उसमें ज़्यादा नहीं दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आधा चम्मच दीजिए। और आपके पास यदि पोटास नहीं है, इसको देने का नहीं है, तो आप बनाना पील जो होता है, केले का छिलका, उसको आप दो ठो केला का छिलका एक लीटर पानी में, उसको पानी में दे दीजिए, एक लीटर में फुला दीजिए और ठीक दो दिन के बाद उसको एक लीटर उसमें और पानी मिला करके छान करके उसको दे दीजिए, तो उसको आपको सेम वही पोटास का काम होगा, बहुत ही अच्छा काम करता है। तो दोस्तों, इसको कंपोस्ट को, फर्टिलाइज़र को हम मिला दे रहे हैं। मिलाने के बाद हम अपने पौधे में दे देंगे। और ज़रूरी होता है जब आप कोई भी कंपोस्ट फर्टिलाइज़र दे रहे हैं तो आपका गमला का मिट्टी जो है सूखा होना बहुत ही ज़रूरी होता है। गीला अवस्था में नहीं दीजिए, नहीं तो थोड़ा वो काम अच्छा सा नहीं करेगा और जड़ तक अच्छा सा नहीं पहुंच पाएगा, क्योंकि मिट्टी जो गीला रहेगा तो वो सोखने नहीं सकेगा, उसको टानने नहीं सकेगा। तो आप इस मेरे गमले को देख सकते हैं, यहाँ पर जो क्रेसुला है इसका कितना मिट्टी सूखा हुआ है, लगभग डेढ़ दो इंची सूखा हुआ है और इसको हम पूरा सुखा दिए हैं। सुखाने के बाद हम इसमें इस कंपोस्ट को, फर्टिलाइज़र को इसको दे दे रहे हैं। देने के बाद इसको मिला दे रहे हैं और मिट्टी में अच्छा से मिल जाएगा। मिलने के बाद हम इसके ऊपर पानी देंगे तो इसको जड़ तक अच्छा से यह कंपोस्ट अच्छा से पहुंचेगा और इसमें अच्छा से काम करेगा। दोस्तों, ये वाला जो हमारा jade plant है, ये वाला भी मिट्टी आप देख सकते हैं, सभी plant का मिट्टी देख सकते हैं, मिट्टी अच्छा से सूखा हुआ है। तो इस तरीके से आप मिट्टी सुखाइएगा और मिट्टी सुखा करके ही आप कंपोस्ट फर्टिलाइज़र को दीजिएगा तो उसमें आपका plant जो है बहुत अच्छा ग्रो करेगा। इसका जो तरीका यही है और इसी तरीके से आपका plant जो है बहुत अच्छा से चलेगा। और इस plant को ज़्यादा करके बहुत लोग जो है क्या करते हैं, इसको बनाते हैं, इसको मैंने कट करते हैं। कट करने के बाद बोनसाई के तौर पर भी बना देते हैं, बोनसाई भी बन जाता है। तो इसमें हमारा जो पौधा है, इसमें अभी सोच रहे हैं हम बोनसाई के कटिंग करने के लिए, तो अभी थोड़ा बढ़ा रहे हैं इसको। जब पूरा बढ़ जाएगा तब हम इसको बोनसाई का रूप देंगे, अभी इसको कट नहीं किए हम। तो दोस्तों, इसी तरीके से आपका जहाँ भी पौधा है वहीं पर रखिए।